क्या आप Instagram या Facebook में वीडियो अपलोड करना चाहते हैं? इसके लिए आपको आपके वीडियो के साइज़ को चेंज करना पड़ता है। तो चलिए हम देख लेते हैं DaVinci Resolve में हम ये एक्टिविटी को किस तरह कर सकते हैं, वो भी बहुत ही आसानी से। नमस्कार, मेरा नाम है अनिरुद्ध गुहा और आप देख रहे हैं चैनल Photo World Pro. अगर आप फोटोग्राफी या वीडियोग्राफी के बारे में पोस्ट्स पढ़ना चाहते हैं तो आप हमारी website photoworldpro.com visit कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले आप क्लिप सेलेक्ट कर लीजिए जिस क्लिप को आपको एडिट करना है। तो जैसे देखिए मैंने यहाँ पे ये क्लिप सेलेक्ट कर लिया है और मैं इसे अपने टाइमलाइन पे लेके जाना चाहता हूँ। तो मैं क्या कर सकता हूँ, मैं इसे सेलेक्ट करता हूँ और सेलेक्ट करके अपने टाइमलाइन के ऊपर लेके जाता हूँ। तो इस क्लिप का साइज़ है 1920 इंटू वन फॉर्मेट में है। अब हम इसे रिसाइज करते हैं Instagram के लिए। सो Instagram में वीडियोस जो साइजेस आती हैं वो आती है 1080 इंटू वन नाइन टू ज़ीरो। तो अब हम इसे कैसे करेंगे, इस टाइमलाइन को चेंज करेंगे? सिंपल सा तरीका है, सीधा चले जाएंगे। यहाँ पे देखिए जो कॉर्नर में जो ये ऑप्शन दिख रहा है ना आपको, ये जो सेटिंग का ऑप्शन है, आप इसको प्रोजेक्ट सेटिंग यहाँ पे क्लिक कर दीजिए। बाय डिफ़ॉल्ट देखिए ये one ninety, one nine two zero into one zero eight zero के फॉर्मेट में रहता है। हमें सिर्फ इसको रिवर्स करना है अगर हमें Instagram में अपनी वीडियो को डालना है। तो यहाँ पे मैं टाइप कर देता हूँ one zero eight zero into one nine two zero. So यहाँ पे आप कोई भी साइज़ दे सकते हैं, जो जिस टाइप का भी आपको साइज़ चाहिए आप यहाँ पे इसको नंबर्स को मेंशन कर सकते हैं और आपका फ्रेम उसी साइज़ का बन जाएगा। इंटरेस्टिंग बात ये हो जाती है कि अभी हमारी ये फ्रेम बन गई है। तो देखिए अब क्या होता है, सेव कर दिया। सेव करने पे क्या होता है, अब जो आपका फ्रेम साइज़ तो आपका चेंज हो गया है, देखिए आप ये वर्टिकल में आ गया है, लेकिन आपकी जो ये मूवी जो है, ये जो आपके जो क्लिप्स हैं, ये अपने साइज़ को अपने श्रिंक करके इतने से फ्रेम पे आए, जबकि आपका फ्रेम पूरा ये बड़ा है, एरिया आपका फ्रेम का जो एरिया पूरा ये बड़ा है, लेकिन ये यहीं तक दिखा रहा है। इसको ठीक करने के लिए हमें क्या करना पड़ता है, हमें जाना है फिर से सेटिंग पे और यहाँ पे जाना है इमेज स्केलिंग में। आप इमेज स्केलिंग को क्लिक कर दीजिए। जैसे ही आप इमेज स्केलिंग को क्लिक कर देते हैं, आपके पास यहाँ पे कुछ ऑप्शंस दिखा रहे हैं। आप स्ट्रेट आ जाइए इनपुट स्केलिंग में। आप इनपुट स्केलिंग में यहाँ पे देखिए scale entire image to fit, इसको सिलेक्ट ना करके आप कर दीजिए scale full frame with crop. आप यहाँ पे इसको सिलेक्ट कर दीजिए। आपने जैसे इसको सिलेक्ट कर दिया और सेव कर दीजिए और अब देखिए आपका ये पूरा आ गया है। आपकी जो ये क्लिप है यह पूरे स्क्रीन पे आ चुकी है। अब आप अगर इसको प्ले करके देखते हैं तो देखिए ये कुछ इस तरीके से दिख रहा है। इंटरेस्टिंग बात यह है कि DaVinci Resolve ने यहाँ पे एक और ऑप्शन दिया हुआ है, जिस ऑप्शन के अंदर जैसे कि आपका अगर सब्जेक्ट फ्रेम से बाहर जा रहा है, उसको इसी फ्रेम के अंदर रखने के लिए यहाँ पे ये ऑप्शन दिया गया है, रिटेन इमेज पोजीशन। अगर आप इसको सिलेक्ट कर देते हैं तो अब ये क्या होगा, ये जो हमारा सब्जेक्ट है ये फ्रेम से बाहर नहीं जाएगा। सो दोस्तों ये आ गया है अभी हमारा पूरा जो क्लिप है, जो मूवी है, ये आ चुकी है हमारे फ्रेम के साइज़ में। अब हम इसके अंदर कलर एडिटिंग करना है, आप कलर एडिटिंग कीजिए और अपने फाइल को अपलोड कर दीजिए Instagram और लाखों के लाइक्स पाइए। सो, दोस्तों हमने कलर ग्रेडिंग भी कर लिया है और इसको भी हम एक बार प्ले करके देखते हैं ये किस तरह लग रही है। देखिए पूरा फ्रेम आपके सेट किए हुए डायमेंशन के अंदर ही है। और मैं आपको इंटरेस्टिंग बात ये बोल दूं, DaVinci Resolve इतना एडवांस है, इसीलिए ये ऑब्जेक्ट को भी फाइंड आउट करता है और फाइंड आउट करके फ्रेम से बाहर नहीं जाने देता है। यहाँ पे जैसे कि ये बच्चे हैं, इनको फ्रेम, इनकी जो फेस है फ्रेम से बाहर नहीं जाने दे रहे हैं, इनको इन्होंने होल्ड करके रखा हुआ है फ्रेम के अंदर ही। तो दोस्तों ये एक बहुत बड़ी बेनिफिट है DaVinci Resolve में अगर आप अपने वीडियो को एडिट करते हैं Instagram या Facebook के लिए। तो मैं उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ एक लाइक का बटन ज़रूर दबा देना और जाते-जाते हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है। Thank you very much for watching.